दोस्तों, Stock Queries के एक और वीडियो में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, ये रिटर्न का ग्राफ अगर मैं आपको दिखाऊं किसी स्टॉक का, तो देखिए 18 नवंबर 2016 को इसकी प्राइस हुआ करती थी एक सौ तीस रुपया पचास पैसा। 2016 को नवंबर एक सौ तीस रुपया पचास पैसा प्राइस हुआ करती थी, ठीक है दोस्तों। और आज के डेट में अपने 52 वीक से हालांकि हाई है, ऑल टाइम हाई से डाउन पे है, लेकिन आज के डेट में भी ये प्राइस लगभग ग्यारह बारह सौ के आसपास में ट्रेड कर रहा है। 2016 से नवंबर और 2022 का नवंबर बीते हुए समझिए कि सोलह छः साल हुए, छः साल में अगर हम 1200 से अगर डिवाइड कर दें, 1200 के प्राइस को ही 130 से हम डिवाइड कर दें तो कितना गुना आपका रिटर्न हुआ। मैं आपको स्टॉक का नाम बताने से पहले मैं आपको एक और हिंट देना चाहता हूं कि दोस्तों कि ये 2022 ईयर 2022 का one of the best performer stock है मिड कैप स्पेस का, ठीक है। और ये एक ऐसी प्रोडक्ट ऐसी बनाता है कंपनी, ऐसे प्रोडक्ट का है जिसको कस्टमर ढूंढने की जरूरत नहीं है, आप खुद ही जाते हो उसके पास चल के, चाहे इंडिया के आप रिचेस्ट आदमी हो गए या मीडियम फैमिलीज के आदमी हो गए या इकोनॉमिक या लोअर ग्रेड के आदमी हो गए, आप खुद जाते हो गए हर सली शहर गली मोहल्ले वगैरह हर शहर चौराहे पर आपको हर फंक्शन में इनकी प्रोडक्ट की रिक्वायरमेंट होती ही है, ना चाहते हुए आपको लेना पड़ता है। अगर आप चार दोस्त मिलकर कहीं पार्टी कर रहे हो या कहीं पर बैठ कर खा पी रहे हो तो भी इनके प्रोडक्ट को आप यूज करते होगे दोस्तों, ठीक है। मैं बात कर रहा हूं दोस्तों Varun Beverages की, जो कि इंडिया में पेप्सी और कोल्ड ड्रिंक्स और वाटर बनाने वाली कंपनी है। छः तारीख छः फरवरी का देखिए इसमें पाँच फाइव पॉइंट एट परसेंट तेजी के साथ बारह सौ बाईस रुपये के क्लोजिंग प्राइस रहा। मार्केट कैपिटलाइजेशन seventy nine point seventy nine thousand three hundred sixty five crore है, जो इनका फिफ्टी टू वीक का हाई है चौदह सौ बत्तीस है और फिफ्टी टू वीक का लो है पाँच सौ संतावन रुपया। डिविडेंड यील्ड जो है इनका जीरो पॉइंट टू परसेंट है, फेस वैल्यू टेन का है, इंडस्ट्री का पीई जो है फिफ्टी वन पॉइंट है, स्टॉक का पीई है फिफ्टी थ्री पॉइंट है। इतना चलने के बावजूद भी कोई भी नहीं सस्ता मिल रहा है, बिल्कुल इंडस्ट्री के पीई के बराबर के आसपास है। बुक वैल्यू इनका सेवेंटी एट पॉइंट सिक्स है। आर सी जो बेहतरीन स्टॉक सिलेक्शन का पैरामीटर दो होता है वो आर ओ सी ई जो है ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन है, आर ओ ई जो है इनका थर्टी टू पॉइंट सिक्स है। डेप्ट टू इक्विटी देखेंगे तो ऑलमोस्ट जीरो है, लगभग जीरो पॉइंट सेवन सिक्स करोड़ है compare to eighty thousand market capitalisation, मतलब कुछ भी नहीं समझिए तो। अर्निंग पर शेयर इनका ट्वेंटी थ्री का है, फाइव इयर्स का प्रॉफिट ग्रो इनका फोर्टी एट पॉइंट फोर है और सेल्स ग्रो ट्वेंटी सिक्स पॉइंट नाइन है, प्रमोटर होल्डिंग सिक्सटी थ्री पॉइंट नाइन परसेंट है इनका दोस्तों। आज ही के दिन Varun Beverages ने अपना क्वार्टरली रिजल्ट दिया है फॉर क्वार्टर टू थाउजेंड दिसंबर 2027। अब मैं आपको लेकर चलता हूं इनके प्रॉफिट और लॉस के स्टेटमेंट में। आप देखेंगे कि ये कंसिस्टेंट प्रॉफिट जनरेट करने वाली कंपनी है, या 2012 से लेकर 2022 तक कर दिया है। अब देखेंगे अगर साल बाय पर पढ़े, दिसंबर 2021 में इनका नेट जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट था सोलह सौ चौरानवे करोड़ था, वही दिसंबर 2022 में बढ़कर सत्ताईस सौ अट्ठासी करोड़ हो गया। नेट प्रॉफिट देखेंगे तो दिसंबर 2021 में 76 करोड़ था और वहीं दिसंबर में बढ़कर 1550 करोड़ हो गया। ईयर वाइज ईयर देखेंगे तो इनका बेहतरीन परफॉर्मेंस है प्रॉफिट में, ऑपरेटिंग प्रॉफिट में और नेट प्रॉफिट में भी। हालांकि जब क्वार्टर वाइज क्वार्टर देखेंगे आप तो इनका थोड़ा सा डाउन है। नेट प्रॉफिट जो प्रीवियस क्वार्टर में तीन सौ पंचानवे करोड़ था, वही इस क्वार्टर में 82 करोड़ आया है। वहीं ऑपरेटिंग प्रॉफिट जो सितंबर 2022 के क्वार्टर में छह सौ निन्यानवे था, इस क्वार्टर में दिसंबर क्वार्टर में 307 करोड़ है। ठीक है दोस्तों, लेकिन अब कंपेयर करेंगे ईयर टू ईयर वाइज तो हर हर एक क्वार्टर में इनका परफॉर्मेंस अच्छा है। जैसे कि दिसंबर 2021 क्वार्टर में इनका जो नेट प्रॉफिट था वो 33 करोड़ था, इस साल भर के क्वार्टर में बिरासी करोड़ हो गया। सिमिलरली ऑपरेटिंग प्रॉफिट 208 करोड़ था और इस क्वार्टर में इनका बढ़कर हो गया जो तीन सौ तीन सौ सात करोड़। आज ही के दिन का रिपोर्ट आया है और ये आपको दिखाता है इनके, यही एक रीजन था कि आज के दिन में प्राइस बाउंस बैक किया। देखिए Varun Beverages इस तरह की प्रोडक्ट बनाने के लिए जानी जाती है। अब आप बताइए, जो मैं क्लेम किया कि पेप्सी को कहीं ढूंढने की कस्टमर जाने की जरूरत है क्या? पेप्सी को आप खुद ही ढूंढने जाना जाते हैं पानी की बोतल। यह आरजे कॉरपोरेशन ग्रुप की एक कंपनी है Varun Beverages, जो इंडिया में water, fruit juice, Pepsi, cold drinks, Deo, Mirinda बनाने का काम करती है, डिस्ट्रीब्यूशन, बोटलिंग और मार्केटिंग करने का काम करती है। दोस्तों ये रहा उनका ऑफिशियल वेबसाइट, आप विजिट करें, आप देखें कि किस तरह का इनका प्रोडक्ट रेंज है और किस तरह का ये काम कर रहे हैं। देखिए ये बताइए, आप जूस को ये कस्टमर ढूंढने जाते हैं कि आप इनको ढूंढते हुए जाते हो? हाँ ठीक है, ठंडी के दिन में थोड़ा सा इनका पेप्सी वगैरह का प्रोडक्शन थोड़ा कम हो जाता है, लेकिन आप ओवरऑल देखेंगे तो ये प्रोडक्ट रेंज ऐसा है जिस प्रोडक्ट रेंज को कस्टमर बेस इनका इतना स्ट्रॉन्ग है, चाहे इंडिया के छोटे शहर हो या बड़े शहर हो, चाहे किसी भी तरह का हो, गांव कस्बा वगैरह किसी भी तरह का हो, ये प्रोडक्ट का रेंज है। इसलिए बोलते हैं कि बिजनेस को पहचानिए और बिजनेस में इन्वेस्ट कीजिए। मैंने Varun Beverages पर नहीं भी तो मैंने दस से बारह वीडियो बनाए हुए अपलोड किए हैं कि बिजनेस को पहचानिए दोस्तों। ऐसे बिजनेस में इन्वेस्ट कीजिए जो सालों साल चलते रहने वाला है, चलते रहने वाला है, जिसकी डिमांड कभी कम नहीं होने वाली है, किसी मौसम में कम नहीं होने वाली है, किसी गवर्नमेंट के चेंज होने से कम नहीं होने वाली है। और मैंने अपने हर एक वीडियो में, पिछले कुछ वीडियो में मैंने आपको ये रेंज जब यहाँ पर ऑल टाइम हाई होकर रिट्रेस कर रहा था, मैंने इसके पास जब अपने आप को रेसिस्टेंट ले रहा था, मैंने वीडियो बनाकर बोला था कि कुछ प्रॉफिट अब आपको बुक कर लेना चाहिए अगर आप इस रेंज में अगर कभी खरीदारी किए हो तो। जैसे ये हंड्रेड डेज के पास अपना ये मैंने Varun Beverages को, सॉरी, मैंने आपको डे फ्रेम का चार्ट लगा के रखा हुआ है। प्राइस को स्टडी करने के लिए मैंने लॉन्ग डिस्टेंस की मूविंग एवरेज लगा के रखा हुआ है। ग्रीन जो लाइन है ये 200 डेज की है और येलो जो लाइन है 150 का है, रेड जो है 100 डेज का। प्राइस के स्टैंड को चेक करने के लिए यहाँ पर आरएसआई लगा के रखा हुआ है। दोस्तों मैं पहले ही आपको बता रहा हूँ कि जब ये जब रेड लाइन के पास टच कर रहा था तब भी मैंने आप लोगों को सजेस्ट किया था दोस्तों कि ये ग्यारह सौ ग्यारह सौ के पचास के बीच में मिले तो इसमें चुकना नहीं, वापस री एंट्री लेने का यही बेस्ट ऑप्शन रहेगा। और देखिए हंड्रेड का जब ये पहला ग्रीन कैंडल रेड कैंडल बनाने के बाद जब ये ग्रीन कैंडल टच किया तो भी मैंने आप लोगों को नेक्स्ट वीडियो बनाकर बताया कि अब यहाँ से मार्केट में एंट्री लीजिए, क्योंकि यही अब आपका यहाँ से फिर वापस बाउंस बैक करेगा और अपने प्रीवियस हाई के टच करने को कोशिश करेगा। या तो यहाँ से अब उसके बाद एक, एक क्यूमुलेट होकर यहाँ से फिर ब्रेकआउट देगा या फिर वहीं पर स्टैंड लेगा। इन दोनों कंडीशन में आपका प्रॉफिट बुक हो जाएगा, प्रॉफिट बुक कर लेंगे, बेटर रहेगा। फिर वापस यहाँ पर आकर जब इस कैंडल को ये टच करने की कोशिश कर रहा तब भी मैंने आपको बताया था कि साढ़े ग्यारह सौ से ग्यारह सौ के बीच में प्राइस का एक स्ट्रेंथ सपोर्ट है, क्योंकि 150 डेज का ये मूविंग एवरेज को सपोर्ट कर रहा है। और इसी को सपोर्ट करके आज देखिए, आज इसका रिजल्ट आया, प्राइस और क्या लगभग छः परसेंट की तेजी के साथ भागा। और यहाँ पर भी देख सकते हैं आप कि इस आरएसआई का क्लियर कट अपर डायरेक्शन दिख रहा है। पहला मैंने आपको बताया था कि जब यहाँ पर ये आपको टच कर रहा था तब देखिए मूविंग एवरेजेस का इस्तेमाल ये इसलिए किया जाता है कि कभी भी प्राइस जो है अपनी मूविंग एवरेजेस के पास आती ही आती है। अगर प्राइस यहाँ पर छूट गया, आप मिस कर गए हैं, यहाँ पर मत पकड़िए। कभी भी इन्वेस्टमेंट के लिए या ट्रेड करने के लिए यहाँ पर मत पकड़िए, इस एरिया में पकड़ना बेवकूफ़ी होगा। मूविंग एवरेजेस के पास आने दीजिए। दस में से आप यकीन मानिए कि दस में से आठ बार आप ही जीतेंगे अगर मूविंग एवरेजेस के पास आप प्राइस पकड़ रहे हैं तो। अगर यहाँ पर पकड़ने की कोशिश कर रहे हैं तो दस में से आठ बार आप ट्रैप हो जाएंगे, दो बार वो सक्सेस मिलेगी। प्राइस जब चलता है, ऐसे चलता है तो मूविंग एवरेज के पास आता है, फिर वापस स्टैंड पकड़ता है। जिन लोगों को यहाँ पर बस छूट गई है या जो लोग यहाँ पर खरीदेंगे वो यहाँ पर प्रॉफिट बुक करते हैं और फिर वही लोग वापस अपने मूविंग एवरेजेस के पास एंट्री लेते हैं। जो दूस एक लोग तो जिनकी बस यहाँ पर छूट गई है मान लीजिए, वो लोग एंट्री लेंगे मूविंग एवरेजेस के पास। दूसरे लोग जो प्रॉफिट यहाँ पर बुक कर लिए हैं वो वापस यहाँ पर मूविंग एवरेजेस के सपोर्ट के पास वापस एंट्री लेंगे, क्योंकि यहीं से फिर वापस बाउंस बैक होती है प्राइस की। और यहाँ पर आप क्लियर कट देखिए, मैं थोड़ा सा जूम कर रहा हूँ दोस्तों, आपको समझाने के लिए जूम कर रहा हूँ। जब जब ये अपने मूविंग एवरेजेस के सपोर्ट पे रहेगा, देखिए एग्जैक्टली यहाँ पर ग्यारह सौ के प्राइस को टच किया है और यहाँ से एक हैमर टाइप का कैंडल बनाया था प्रीवियस फ्राइडे, प्रीवियस फ्राइडे के दिन और आज मंडे के दिन इसमें छः परसेंट तेजी के साथ बारह सौ इसका प्राइस हो रखा है। आने वाले वक्त में क्योंकि इसका रिपोर्ट बहुत अच्छा है, रिजल्ट आया, या आपको अब जो है ये अपने ये चौदह साढ़े चौदह सौ के प्राइस को टच करता हुआ दिखेगा। और अगर यहाँ पर थोड़ा दिन और रुक के, जैसे एक दो दिन कैंडल यहाँ पर एक्यूमुलेट किया और ऊपर निकला, तो और इसके अंदर फर्दर तेजी दिख सकती है दोस्तों। अगर आप चाहें, अगर शॉर्ट टर्म के लिए लेना चाहते हैं तो अब ये इस प्राइस के पास 200 मूविंग एवरेज के पास के नीचे आप अपना एसएल रखकर इसमें शॉर्ट इसमें एंट्री ले सकते हैं। और लॉन्ग टर्म के लिए इस स्टॉक से बढ़िया इस फील्ड में मुझे नहीं लगता कि दोस्तों कोई सा स्टॉक है। जहां तक मेरा अपना analysis है कि मैं ये एक ऐसा बिजनेस है जो कि सालों साल आपका चलेगा, हर साल पे आपको बेनिफिट देगा, बोनस देने में मास्टर है, दो तीन बार बोनस दे चुका है ऑलरेडी, बोनस देते रहेगा टाइम बाय टाइम पर। तो बिजनेस को पहचानिए और लॉन्ग टर्म के पर्सपेक्टिव को लेकर चलिए और ऐसे स्टॉक में खरीदारी कीजिए, इन्वेस्ट कीजिए जिसमें आपका पैसा बने और आप भी उसका प्रोडक्ट इस्तेमाल करते हो। जब आप उसका प्रोडक्ट इस्तेमाल करोगे तो आपको खुद ही उस पर आएगा इत्मीनान कि जब मैं इस्तेमाल करता हूँ तो दूसरे लोग भी करते होंगे, बिजनेस की बढ़ोतरी रहेगी। दोस्तों ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इन्वेस्ट करने से पहले अपना भी रिसर्च कर लें। थैंक यू, शुभ रात्रि।